नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। bihar में होने जा रहे विधान पार्षद के चुनाव में पहली बार ऐसा होगा कि भाकपा माले इसमें हिस्सा लेगी। इतना ही नहीं, अगर हम बात करें तो chirag paswan ने भी ये साफ कर दिया है कि इस बार वो विधान पार्षद का चुनाव अपने दम पर लड़ना चाहते हैं। यानी कि इस नए साल में बहुत कुछ बदलाव bihar की राजनीति में होता हुआ नजर आ रहा है। एक तरफ जहां महागठबंधन यानी कि राजद और कांग्रेस के बीच की दूरियां और भी ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही है, तो वहीं दूसरी तरफ लालू प्रसाद यादव के तरफ से दिए गए ऑफर को chirag paswan ने ठुकरा दिया है और यही वजह है कि अपने दम पर, अपने बलबूते पर अकेले चुनाव लड़ने का फैसला chirag paswan की तरफ से लिया गया है। इतना ही नहीं, अगर हम बात करें तो पहली बार bihar में ऐसा होगा कि विधान पार्षद के चुनाव में भाकपा माले हिस्सा लेगी। ऐसे में क्या है ये पूरी डिटेल, आखिर किस तरह से इस नए साल में bihar के समीकरण में बदलाव होता हुआ नजर आ रहा है, राजनीति बदलती हुई नजर आ रही है, इसकी पूरी डिटेल्स आपको देते हैं। बता दें कि विधान परिषद की चौबीस सीटों पर होने वाले चुनाव में दावेदार दलों की संख्या बढ़ गई है। भाकपा माले ने पहली बार इस चुनाव में भागीदारी की घोषणा की है। उधर खामोश चल रही लोजपा ने चुनिंदा सीटों पर चुनाव लड़ने का फैसला लिया है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी के मुताबिक पार्टी की कार्यकारिणी और संसदीय बोर्ड की बैठक में कुछ सीटों पर अकेले चुनाव लड़ने का फैसला लिया गया है। इसकी जानकारी राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan को दी गई है। बता दें कि केंद्रीय नेतृत्व से इजाजत मिलने के बाद जल्द ही उम्मीदवारों की सूची भी जारी कर दी जाएगी। बताएं कि स्थानीय निकाय से होने वाले विधान परिषद के दो हज़ार पंद्रह के चुनाव में लोजपा चार सीटों पर चुनाव लड़ी थी। उस समय वह एन डी ए में थी। सहरसा से लोजपा टिकट पर जीती नूतन सिंह अब वहां से भाजपा की उम्मीदवार होंगी। खबर है कि एन डी ए लोजपा के पारस गुट को विधान परिषद की एक सीट देने जा रहा है। इस मुद्दे पर chirag paswan से एन डी ए की कोई बातचीत नहीं हो रही है। इधर भाकपा माले के राज्य सचिव कुणाल ने बुधवार को कहा कि पार्टी ने मजबूत आधार वाले पांच क्षेत्रों में उम्मीदवार उतारने का फैसला किया है। बता दें कि जहां एक तरफ ऐसा होगा कि chirag paswan कुछ चुनिंदा सीटों पर अपने दम पर चुनाव लड़ने जा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ भाकपा माले भी इस बार विधान परिषद के चुनाव में हिस्सा लेती हुई नजर आएगी। इतना ही नहीं, अगर हम बात करें तो जिस तरह से लालू प्रसाद यादव ने chirag paswan को ऑफर दिया था, उनसे कहा था कि आप हमारे साथ गठबंधन में आ जाइए और मिलजुल कर एन डी ए को इस बार bihar से उखाड़ फेंकना है, तो वहीं दूसरी तरफ इस ऑफर को फिलहाल chirag paswan ने एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया। और यही वजह है कि chirag paswan का फोकस इस वक्त सिर्फ और सिर्फ bihar की राजनीति पर टिका हुआ है। और यही वजह है कि इन सबसे परे हटकर जहां एक तरफ bihar में विधान पार्षद की चौबीस सीटों पर होने वाले चुनाव को लेकर chirag paswan तैयारियों में जुट चुके हैं, इतना ही नहीं कुछ चुनिंदा सीट है जहां से chirag paswan अपने उम्मीदवार को उतारेंगे, तो वहीं दूसरी तरफ भाकपा माले की भी तैयारियां पूरी हो चुकी है। और यही वजह कि इस बार विधान पार्षद के चुनाव में पहली बार भाकपा माले हिस्सा लेने जा रही है। ऐसे में आगे इस चुनाव को लेकर और क्या कुछ सरगर्मी अब bihar की राजनीति में देखने को मिलती है, ये तमाम बातें फिलहाल देखने वाली होंगी। लेकिन इस वक्त जिस तरह से भाकपा माले और chirag paswan दोनों ने ही इस चुनाव में हिस्सा लेने का फैसला लिया है, उससे कहीं ना कहीं और जितने भी बाकी के दल हैं उनकी परेशानियां बढ़ चुकी है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए news4nation के साथ। नमस्कार।